जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। दोस्तों, सबसे पहली जानकारी मैं आपको दूंगा नोशनल इंक्रीमेंट को लेकर। जैसा आपको पता है, भारत सरकार की तरफ से, DOPT की तरफ से अभी तक नोशनल इंक्रीमेंट पे कोई ऑर्डर जारी नहीं हुआ है। तो दोस्तों, ऐसी जो सेक्रेटरी हैं जेसीएम स्टाफ के शिवा गोपाला मिश्रा जी, उन्होंने latest लैटर भेजा है DOPT को और भारत सरकार के सेक्रेटरी को, ताकि भारत सरकार DOPT जल्द से जल्द नोशनल इंक्रीमेंट पे जनरल ऑर्डर जारी करे हर एक पेंशनर के लिए, ताकि जो कोर्ट केस हो रहे हैं एएफटी में या फिर दिल्ली हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, वो केस कम हो सके। जी हां दोस्तों, इससे भारत सरकार पे बहुत प्रेशर पड़ रहा है। तो दोस्तों, इस प्रेशर को कम करने के लिए भारत सरकार को तुरंत नोशनल इंक्रीमेंट पे ऑर्डर निकालना होगा। तो दोस्तों, वो ऑर्डर निकालने के लिए यहां पर दोस्तों ये कार्रवाई करी जा रही है शिवा गोपाला मिश्रा जी के द्वारा। ये लेटर डायरेक्ट DOPT को भेजा गया है ताकि भारत सरकार सब पेंशनर के लिए जनरल ऑर्डर निकाले नोशनल इंक्रीमेंट देने के लिए। दोस्तों, जैसा आपको पता है, सुबह वाले वीडियो में मैंने आपसे कुछ इंफॉर्मेशन मांगी थी, आपकी डिटेल मांगी थी, ताकि मैं पता लगा पाऊं कि आपको नोशनल इंक्रीमेंट एलिजिबल है या नहीं है अगर आप 2006 से पहले आए हैं। तो दोस्तों, मेरे पास काफी प्रेजेंटेशन आए हैं आपके, आपने मुझे मेल किया, काफी मेल मेरे को मिले हैं, आपने अपनी डिटेल मुझे भेजी है। तो दोस्तों, कुछ पेंशनर की मैंने जानकारी कुछ सीनियर एडवोकेट को ट्रांसफर करी है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों सीनियर एडवोकेट ने मुझे बताया कि कुछ पेंशनर को यहाँ पे नोशनल इंक्रीमेंट एलिजिबल नहीं है, उनको नहीं मिलेगा क्योंकि उनकी डिटेल्स मैच नहीं कर रही है नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए। दोस्तों, एक मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, आप समझ जाएंगे और थोड़े बहुत रूल भी समझाऊंगा नोशनल इंक्रीमेंट पे। दोस्तों, जैसे एक पेंशनर है जो रिटायर हो गए थे 30 जून 2000 को, 30 जून 2000 को ये रिटायर हो गए थे। दोस्तों, इनको लास्ट इंक्रीमेंट मिला था एक दस नाइनटीन नाइनटी नाइन में, एक दस नाइनटीन नाइनटी नाइन में इनको इंक्रीमेंट मिला था। इनका अगला इंक्रीमेंट ड्यू था एक दस दो हजार को। लेकिन दोस्तों, नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए जब आप रिटायर हुए और उससे पहले जो आपको इंक्रीमेंट मिला उसके बीच में एक साल का गैप होना चाहिए, तभी आपको नोशनल इंक्रीमेंट मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इन पेंशनर की जो डिटेल थी वो मैच नहीं हो रही नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए, क्योंकि दोस्तों ये रिटायर तो हो गए 30 जून 2000 को और इन्होंने लास्ट इंक्रीमेंट लिया एक दस नाइनटीन नाइनटी नाइन में। तो दोस्तों बीच में एक साल का गैप नहीं हो रहा, इस वजह से इनको नोशनल इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा। हालांकि कुछ और पेंशनर हैं उनका गैप हो रहा है, यानी जब वो रिटायर हुए और उससे पहले जो उन्होंने एक इंक्रीमेंट लिया उसके बीच में पूरा एक साल का गैप हो रहा है, इस वजह से उन पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं उनकी कार्रवाई करवा दूंगा अपने सीनियर एडवोकेट से। बाकी जो फीस की बातचीत है वो मैं पेंशनर को समझा दूंगा, क्योंकि वकील फीस लेगा अगर वो आपको केस जितवाता है।
तो दोस्तों ये एक रूल है, आपको समझ में आ गया होगा। फिर दोस्तों एक और रूल है, जिस महीने आप रिटायर हुए हो उसके अगले दिन आपका इंक्रीमेंट ड्यू हो। जी हाँ दोस्तों, ये उन पेंशनर के लिए जैसे 2006 के जो बाद आ रहे हैं या फिर 2016 के बाद आ रहे हैं। जैसे दोस्तों आप जून में रिटायर हुए तो आपको जुलाई का इंक्रीमेंट मिल गया, यानी जिस महीने आप रिटायर हुए हो उसके बाद अगले महीने आपका इंक्रीमेंट ड्यू हो, तब आपको नोशनल इंक्रीमेंट मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों जो 2006 से पहले आए हैं उनके लिए कोई स्पेसिफिक महीना नहीं था जिसपे उनका इंक्रीमेंट फिक्स हो रहा हो। किसी का अगस्त में फिक्स हो गया, जैसे दोस्तों इनका फिक्स हो गया अक्टूबर में फिक्स हो गया था, इनको 1 अक्टूबर 1999 में इंक्रीमेंट मिल गया था। तो 2006 से पहले जो पांचवें पे कमीशन में आया या फिर उससे पहले आए, उसमें कोई डेट फिक्स नहीं थी कि आपको जुलाई में ही इंक्रीमेंट मिलेगा या फिर जनवरी में ही इंक्रीमेंट मिलेगा। तो दोस्तों रूल्स को पढ़ना समझना बहुत जरूरी है, तभी आप समझ पाएंगे कि आपको नोशनल इंक्रीमेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा। जो 2006 से पहले आए हैं उनको मिलेगा नोशनल इंक्रीमेंट, ये मैं आपको बहुत पहले ही बताया हूं। लेकिन दोस्तों जो मैं आपको रूल समझाता हूं अपने वीडियोस में, वो आप सही से समझिए। अगर आप रूल समझ जाएंगे तो फिर आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों काफी पेंशनर के मेरे पास प्रेजेंटेशन आए हैं, उसमें से कुछ पेंशनर ही एलिजिबल हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों अगली जानकारी है एमएससीपी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों एक लेटर है 25 जुलाई 2018 का, जिसमें साफ लिखा हुआ है कि जो पेंशनर 2006 के बाद आए हैं उनको एमएससीपी लागू है एक एक दो हजार छह से। दोस्तों ये साफ इसमें लिखा हुआ है, लेकिन तब भी रिकॉर्ड, pcda स्पष्ट उनको एरियर बना के दे रहा है एक नौ दो हजार आठ से। जी हाँ दोस्तों, यानी पेंशनर रिटायर हुए 2008 या 9 में, तो उनका वो एरियर बना रहा है 2008 से या फिर 9 से, जब से वो रिटायर हुए। बल्कि देना चाहिए बीच के पीरियड का, जब से उनको एमएससीपी मिली सर्विस पीरियड के दौरान, यानी फायदा उनको एक एक दो हजार छह से मिलना चाहिए। एक एक दो हजार छह से एरियर बनाना चाहिए और बाकी रिटायरमेंट के बाद का एरियर स्पष्ट pcda देगा। pcda स्पष्ट रिटायरमेंट के बाद का एरियर तो दे रहा है, लेकिन दोस्तों जब बीच में उनको एमएससीपी लागू हो गई, यानी जब पेंशनर सर्विस में थे, तो दोस्तों उस पीरियड का वो एरियर नहीं दे रहा, बल्कि देना चाहिए पीओआर को। जी हाँ दोस्तों, पीओआर की ये जिम्मेवारी है कि वो सर्विस पीरियड का एरियर दे। लेकिन दोस्तों कई बार पीओआर भी मना करता है। वो क्या कह रहा है कि आपके लिए जो एमएससीपी लागू है वो 1 सितंबर 2008 से है, इसलिए एक एक दो हजार छह से और बीच के पीरियड का जो एरियर है वो हम नहीं देंगे। दोस्तों सीधा आप ये लेटर दिखा सकते हैं और दे सकते हैं उन्हें, आप दिखा सकते हैं कि इसमें एक एक दो हजार छह से लागू है एमएससीपी, क्योंकि दोस्तों बाद में ये डेट चेंज कर दी गई थी, 1 सितंबर 2008 की जगह ये 1 जनवरी 2006 हो गई थी, तो इसका बेनिफिट आपको एक एक दो हजार छह से ही मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो आपके पास लेटर, रूल्स, नॉलेज सब चीज होनी चाहिए जो आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है, ताकि आपको कोई परेशान ना करे आगे चलकर। फिर दोस्तों एक और मैं आपको जानकारी दूंगा, और ये जानकारी है एरियर को लेके। जी हाँ दोस्तों, काफी पेंशनर्स को मैंने काफी समझाया कि अगर आपके पास मैसेज नहीं आया है या फिर आपका कॉरिजेंडम पीपीओ नहीं बना है तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए। लेकिन तब भी पेंशनर्स पूछ रहे हैं कि सर हमारा मैसेज नहीं आया सितंबर की पेंशन का एडवांस मैसेज, हम क्या करें। दोस्तों मैंने आपको बहुत पहले ही बता दिया कि अगर आपके पास मैसेज नहीं आया सितंबर की पेंशन का एडवांस मैसेज, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपकी पेंशन आपके खाते में आ जाएगी तीस तारीख को। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कई बार मैसेज नहीं आ पाता, कई बार लेट आता है या फिर थोड़े टाइम बाद आता है, जब तक कि पीरियड निकल जाता है पेंशन क्रेडिट होने। तो दोस्तों आप थोड़ा वेट कर सकते हैं, अगर नहीं आता तो आपके खाते में तीस तारीख को पेंशन आ जाएगी। और दोस्तों जिन पेंशनर को एरियर नहीं मिला है उनको कुछ दिन में मिल जाएगा, जिनके अभी तक खाते में एरियर नहीं आया। काफी पेंशनर कह रहे हैं कि सर हमें मिल गया एरियर, सही मिला है, बिल्कुल ठीक मिला है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मिल गया वेल एंड गुड, लेकिन जिनको नहीं मिला उनको धीरे धीरे आगे मिल जाएगा। एक और जानकारी मैं आपको दूंगा, जिन पेंशनर के पीपीओ में गड़बड़ी है, जैसे दोस्तों कुछ पेंशनर हैं जो कह रहे हैं कि सर सर्विस एलिमेंट तो रिवाइज हो गया OROP 3 के अनुसार, लेकिन डिसेबिलिटी हमारी पुरानी दे रखी है OROP 2 के अनुसार। दोस्तों उन पेंशनर ने शिकायत डाली भी है और उनकी शिकायत क्लोज कर दी है बिना कुछ करे स्पर्श ने। तो दोस्तों ऐसे पेंशनर को क्या करना है, एक रिकॉर्ड को लेटर लिखना है और उसी के साथ अपना डिसेबिलिटी का पीपीओ भी लगाएंगे, एक कॉपी करा देंगे फोटो कॉपी, और डिसेबिलिटी का पीपीओ लगा के आप रिकॉर्ड को ट्रांसफर कर देंगे, यानी एक शिकायत डाल देंगे और उसकी कॉपी आप स्पर्श को भी देंगे ताकि जो भी कार्रवाई हो रही है वो स्पर्श उसे हैंडल करे। इस तरीके से दोस्तों आप काम कर सकते हैं। अगर स्पर्श में शिकायत डालने के बाद भी आपका काम नहीं हो रहा, तब मैं आपको बता रहा हूं, या फिर दोनों तरीके आप कर सकते हैं, चाहे तो आप स्पर्श में शिकायत डालें या फिर आप रिकॉर्ड को लेटर लिखें और कॉपी टू स्पर्श कर देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपकी शिकायत भी सुनी जाएगी और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी। फिर दोस्तों एक और मैं आपको जानकारी दूंगा। दोस्तों जैसा आपको पता है pcda स्पर्श ने आपके कॉरिजेंडम पीपीओ बनाए हैं, काफी पेंशनर के कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हुए हैं और कुछ पेंशनर के कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो गए हैं, लेकिन स्पर्श की आईडी में नहीं दिख रहे हैं, स्पर्श में वो शो नहीं हो रहे हैं। दोस्तों इसके लिए आप थोड़ा वेट कर सकते हैं। अगर आपका एक बार कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो गया स्पर्श pcda द्वारा, तो आपको फिर बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी और जो पीपीओ है वो कुछ टाइम बाद स्पर्श में शो हो जाएगा। या फिर आप शिकायत भी डाल सकते हैं स्पर्श में, आप उसमें लिखेंगे कि सर हमारे पास मैसेज आ गया था लेकिन हमारा पीपीओ शो नहीं हो रहा, उसमें पेंशनर आईडी नंबर भी डाल देंगे और कॉरिजेंडम पीपीओ नंबर भी डाल देंगे। शिकायत भी आप डाल सकते हैं। कई पेंशनर का सवाल है कि हमारे पास कोई मैसेज नहीं आया, कुछ नहीं आया, लेकिन हमने pcda से पूछा तो उन्होंने कहा कि आपका कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो गया। तो दोस्तों अगर ऐसा हुआ है तो फिर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ा वेट करिए, कुछ टाइम बाद स्पर्श की आईडी में आपका पीपीओ इशू हो जाएगा। और दोस्तों फिर आप पीपीओ पूरा सही से देखिए, उसमें कुछ गलती तो नहीं है। अगर कुछ गलती पाई जाती है तो आप उसे ठीक करवाएं तुरंत, ताकि आगे कोई दिक्कत ना हो पेंशन से जुड़ी हुई। फिर दोस्तों एक और मैं आपको जानकारी दूंगा, सडनली कुछ पेंशनर की डेथ हो गई है तो अब फैमिली पेंशन इनिशिएट करनी है। सबसे पहले दोस्तों वाइफ को, स्पाउस को क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों डेथ सर्टिफिकेट लेना है, डेथ सर्टिफिकेट लेना है। उसके बाद पेंशन स्टॉप करनी है जो पेंशनर की चल रही थी, उसके लिए डेथ इंटीमेशन सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा इस पर्च पे। जैसे ही आप डेथ इंटीमेशन सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे, उसके बाद दोस्तों पेंशन तो रुकेगी, लेकिन साथ ही साथ उसके बाद आपको फैमिली पेंशन इनिशिएट भी करनी है, कुछ डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं ताकि जो पेंशनर की पेंशन चल रही थी वो रुक सके और उसके बाद आपकी फैमिली पेंशन स्टार्ट हो सके। ये सब काम ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर कोई दिक्कत आती है तो दोस्तों आप मेरे से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ये सारा प्रोसेस मैं खुद ही कर दूंगा आपके लिए। और दोस्तों अगर बाकी में कोई सीरियस प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों इसके लिए आप अपने रिकॉर्ड से भी पूछ सकते हैं, रिकॉर्ड को लेटर लिख सकते हैं या फिर कुछ और जो कैफे में बैठे रहते हैं उनसे भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों बस यही जानकारियां थी जो मैंने आपको दी हैं। सारी जानकारियां आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई थी। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ होंगे। आपको और कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक भी करें और चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी जानकारी या ऑथेंटिक जानकारी आपको मिलती रहे। Thank you so much.